NCERT.
NCERT NCERT NCERT.
NCERT पढ़ते हम सब हैं, बट सिर्फ एक परसेंट स्टूडेंट्स के 97, 98, 99% तक मार्क्स आते हैं। इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में सिर्फ 30 मिनट्स के अंदर इस चैप्टर की पूरी एनसीईआरटी को डिटेल में हर एक कॉर्नर रिवाइज करने वाले हैं with concepts, short tricks and important questions. और ये वीडियो खत्म होती चले जाना फ्री वेबसाइट padhle akshay dot com पे, जहां notes, quiz, worksheets and samplepapers free of cost पड़े हुए हैं।
akshay के साथ padhle सीनियर्स को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
क्या हाल padhle gang, welcome to chapter number 2। हमने ऑलरेडी पहला चैप्टर कर लिया है। Next chapter is acidsbasesandsalts, जिसको जस्ट 30 मिनट्स के अंदर कंसाइज तरीके से सारे ट्रिक्स के साथ रिवाइज करेंगे और एनसीईआरटी का एक भी कॉर्नर नहीं छूटेगा। तुम खुद सोचोगे कि यार इतनी सारी ट्रिक्स मुझे पहले क्यों नहीं मिली, जो मैंने साइड में व्हाइट बोर्ड पे तुम्हारे लिए लिख ली है। Let's start. सबसे पहले acidsbasesandsalts के लिए समझने के लिए कुछ बेसिक तीन बातें जान लो एसिड्स और बेसेस के बारे में। नंबर वन बात, नंबर वन बात क्या है कि बी ए आर, ये याद रखना है बस, बी ए आर। एसिड क्या करता है, ये ब्लू कलर में दिखा रहा हूं ना, ये है लिटमस का, कि अगर मान लो लिटमस पेपर ब्लू कलर का है तो वो रेड में चेंज हो जाता है जब उस पर पड़ता है एसिड। ब्लू किस में चेंज हो रहा है, रेड में। तो याद कर लो बी ए आर कि बी यानी ब्लू कलर रेड में चेंज होता है किसके वजह से, एसिड के वजह से। बस इसका एग्जैक्ट अपोजिट होता है बेसेस में। जब बेसेस आते हैं तो रेड कलर, जब बेसेस आते हैं तो रेड कलर चेंज हो जाता है किसमें, ब्लू कलर में। सिंपल, समझ गए क्या होता है। एसिड चेंज करता है ब्लू से रेड में और बेस चेंज करता है रेड से ब्लू में। बी ए आर से याद रखना। सेकंड चीज आयंस की बात कर लेते हैं। क्या बात है आयंस की, कि दो आयंस होते हैं दो टाइप के, एक होता है एच प्लस, यही आगे H three H O three plus बना देता है, एच प्लस हो गया, और एक ओ एच माइनस हो गया। एच प्लस होता है एसिड में और ओ एच माइनस होता है बेस में, ठीक है। फिर नेक्स्ट टेस्ट की बात कर लेते हैं। टेस्ट तो खैर तुमने अभी तक किया नहीं होगा, अरे नहीं किया है, लेमन तो लिया होगा ना, उसमें होता है एसिड, तो वो कैसा होता है, सार। कैसा होता है, सार यानी खट्टा। और बेसेस कैसे होते हैं, बी से बेस, बी से बिटर यानी कड़वा। ये तीन बेसिक बातें हमने समझ ली। अब सुनो ध्यान से, ये बहुत बेसिक चीज थी। नीचे सुनो, इसमें सबसे पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है ये वाला, जो हम सब मिस कर देते हैं। तुमने जब भी एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो मिस किया होगा, बट अब ध्यान से समझ लो कि इसका मतलब क्या है। यहां पर ये पैराग्राफ कुछ बता रहा है हमें नेचुरल इंडिकेटर के बारे में। ये तो हमें पता है कि लिटमस एक नेचुरल इंडिकेटर है, बट यहां पर बात हो रही है एक और नेचुरल इंडिकेटर के बारे में, which is turmeric. Turmeric के बारे में क्या बात हो रही है, यहां मैंने तुम्हारे लिए लिख दिया है बहुत अच्छे तरीके से। देखो, अगर ये एक शर्ट है, ठीक है, ये एक शर्ट है, ये बॉक्स जो मैंने बना रखा है, ये शर्ट पर अगर येलो स्टेन ये लगा हुआ है, ये येलो स्टेन लगा हुआ है, इस पर टर्मरिक का स्टेन है, ठीक है, शर्ट पर टर्मरिक का स्टेन है, हल्दी का स्टेन है, सब्जी में पड़ती है हल्दी तो उसका स्टेन लग गया। अब इस पर जब हमने सोप डाला, क्या डाला? सोप यानी साबुन डाला उसको धुलने के लिए, तो वो कलर चेंज हो गया रेडिश ब्राउन स्टेन में, ठीक है, किसमें चेंज हो गया? रेडिश ब्राउन स्टेन में। और वही कलर अगर हम वापस उस पर पानी डालते हैं सोप डालने के बाद, तो वापस आ जाता है अपने येलो कलर में, यानी रीगेन हो जाता है कलर, येलो कलर वापस आ जाता है। ऐसा क्यों हुआ बताओ जल्दी। क्योंकि जैसे लिटमस एक नेचुरल इंडिकेटर है, वहां पर कलर चेंज हो रहा है, एसिड ब्लू को रेड में कन्वर्ट कर दे रहा है, उसी तरह यहां पर भी टर्मरिक क्या करता है, जब भी एसिड से रिएक्शन होता है तब तो कुछ नहीं होगा, नेचुरली येलो होता है, येलो ही रहेगा, बट जब बेस से रिएक्शन होता है तो वो हो जाता है रेडिश ब्राउन। जैसे यहां पर बेस क्या था, सोप, तो जब तक सोप लगा हुआ था शर्ट पे, जब हमने सोप घिस दिया उस पर स्टेन पे, तो वो हो गया रेडिश ब्राउन कलर। फिर जब पानी डाला सोप हट गया तो वापस आ गया अपने नेचुरल कलर में, which is yellow. समझ गए? यहां पर बस इतना जानना था कि टर्मरिक एसिड को करता है येलो, एसिड में रहता है सिर्फ और सिर्फ येलो कलर में, अपने नेचुरल कलर में, बट जब बेस पड़ता है तो वो हो जाता है रेडिश ब्राउन में। फिर ये नीचे एक बॉक्स दिया हुआ है, इसमें क्या समझा रखा है यार, बस सिंपल सी बात कि litmus solution is a purple dye. Litmus solution purple dye होता है, कहां से एक्सट्रैक्ट किया जाता है? लाइकन से, a plant belonging to division Thallophyta. और लिटमस सॉल्यूशन जो पर्पल होता है नेचुरली एसिड को एसिड में जब आता है तो रेड कलर दिखाता है और बेस में ब्लू कलर। नीचे आ जाओ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इसका आंसर मुझे तुम कमेंट में बताओ, बहुत ईजी वाला क्वेश्चन है ये, बाकी क्वेश्चन हम आगे देखते हैं। आते हैं अंडरस्टैंडिंग द केमिकल प्रॉपर्टीज। यहां से हम देख रहे हैं chemical properties of acids and base. ये एक टेबल दी गई है 2.1 जहां पे लिखना है कि कैसे कैसे कलर चेंज होता है, ठीक है। अब कोई बी के एल ही होगा, यानी बी के एल का मतलब अरे कोई बहुत कमसिन लड़का या लड़की होगा, मतलब बहुत नया नया ऐसा होगा मार्केट में जिसको ये नहीं पता कि नोट्स हमारी वेबसाइट padhle akshay डॉट कॉम पर डले हुए हैं, जहां पर ये देखो इतनी डिटेल टेबल्स हैं, ट्रिक्स हैं, हैक्स हैं, तो वो नोट्स जाके इंस्टॉल करो padhle akshay ऐप से, जहां पर फ्री क्विज भी मिल जाएगा, फ्री samplepapers तक मिल जाएंगे, हर एक चीज़ पड़ा हुआ है यार class10th के लिए और नाइन टू ट्वेल्थ सारी क्लासेस के लिए। ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में दे दूंगा। यहाँ टेबल पे मैंने समझाने के लिए एक एसिड ले लिया एच सी एल, एक बेस ले लिया एन ए ओ एच। तो एसिड क्या करता है, बताया था ना, बी ए आर, ब्लू को रेड में करता है, बट रेड में कुछ नहीं होगा। तो जब रेड लिटमस सॉल्यूशन में डाला गया तो डैश कुछ नहीं हुआ, बट ब्लू में डाला गया तो क्या हो गया, रेड कर दिया। तो इसका उल्टा कहां पे होता है, बेस में। बेस ब्लू में कुछ नहीं करेगा, रेड लिटमस सॉल्यूशन में क्या करेगा, रेड को ब्लू में कर देगा। और फिनॉल्फ्थेलिन सॉल्यूशन जो पिंक होता है, एसिड जब उसमें जाएगा तो कुछ भी नहीं होगा, वो सेम कलर पे रहेगा अपने, बट जब एन ए ओ एच जाएगा तो वो पिंकिश रेड हो जाएगा। मिथाइल ऑरेंज सॉल्यूशन जो येलो होता है, बस उसका नाम मिथाइल ऑरेंज है, ये एक्चुअली येलो होता है, और एसिड में रहेगा पिंकिश रेड और बेस में कुछ भी नहीं, कोई कलर चेंज नहीं होगा। ठीक है, समझ गए? इसकी प्रॉपर टेबल ये दिख रही होगी।
देन एक्टिविटी 2.2 पे आते हैं नीचे। ये एक्टिविटी में हमें समझाया गया है कि जैसे कुछ इंडिकेटर्स हमने बात करी, सिंथेटिक इंडिकेटर्स थे ये सारे, कुछ कुछ, जैसे ये जो ऊपर लिखा हुआ है फिनोल्फथैलीन और मिथाइल ऑरेंज, ये सब सिंथेटिक थे, यानी लैब में बनाए गए इंडिकेटर्स थे। बट कुछ नेचुरल भी होते हैं, नेचुरल इंडिकेटर जैसे टर्मरिक वगैरह हमने ऊपर देखा, तो वो कलर से हमें दिखाते हैं अपना चेंज कि वो एसिड है या बेस। बट कुछ कुछ स्मेल से भी पता कर लेते हैं यार, ओडर से, स्मेल से। जैसे एग्जाम्पल उनको बोलते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर, और ये तीन एग्जाम्पल एग्जाम में लिखना होगा, vanilla essence, onion and clove oil. अब आ जाते हैं प्रॉपर केमिकल प्रॉपर्टीज पे कि क्या क्या केमिकल प्रॉपर्टीज हैं एसिड्स और बेसिस की। ये एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी में क्या किया गया है पहले ध्यान से समझो, बिल्कुल ध्यान से देखो। यहाँ पे ये है जिंक ग्रैन्यूल्स, यानी जिंक एक टेस्ट ट्यूब में लिया गया है और इस तरह से डिलीवरी ट्यूब लगाई गई है, और इस जिंक को कहाँ रखा गया है, एसिड में। कौन से एसिड में? डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड में, ठीक है। अब इसका बिल्कुल कुछ भी देखा करो तो केमिस्ट्री का सिंपल रूल है कि तुम्हें अगर सिंबल्स आते हैं तो लिख लो उसको। ये हो गया sulphuric acid H two S O four plus Z N zinc. तो बताओ क्या होगा? मैंने तुम्हें चैप्टर वन में ही बताया था कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कैसे होता है इस रिएक्टिविटी सीरीज से, जिसको निमोनिक्स से याद करवाया था। कैटरीना ने कार मांगी अल्टोस एंड फरारी, फिर भी हंजी क्यों मिली, सिल्वर ऑडी। तो ये हंजी है ना, ये हाइड्रोजन, और जो जिंक है वो हाइड्रोजन के ऊपर है, यानी ये इसको डिस्प्लेस कर देगा, तो बनेगा Z N S O four plus H two gas displace हो जाएगी। ये एरो दिखा रहा है कि गैस निकल गई, एच टू गैस निकल गई। तो वही यहाँ पे हुआ, ये देखो, ये जो गैस निकल रही है ना, ये है एच टू गैस, और उसी के बबल यहाँ पानी में फॉर्म हो रहे थे। और एच टू गैस को टेस्ट कैसे करते हैं, ये भी मैंने पिछली वीडियो में बता रखा है कि जब भी हम एक बर्निंग कैंडल लाएंगे तो पॉप साउंड होगा। ये टेस्ट हो गई एच टू गैस। और जल्दी मुझे कमेंट करके बताओ कि ओ टू गैस कैसे टेस्ट करते हैं, लास्ट वीडियो में बताया था। चलो, ये था इस एक्टिविटी में what do you observe, H two gas bubble, कहाँ पे, ये पानी में, सोप सॉल्यूशन में, सॉरी। चलो नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, जल्दी जल्दी जल्दी। यहाँ पे हुआ क्या था ऊपर, acid plus metal equal salt plus hydrogen. कैसे? अरे यार, acid plus metal equal salt plus hydrogen एक फॉर्मूला है, ऊपर समझाया तो। एसिड यहाँ पे है ना अपना, ये रहा H two S O four acid, ये मेटल, बना क्या, सॉल्ट सॉल्यूशन प्लस हाइड्रोजन। वही उसका फॉर्मूला था कि अगर कोई भी एसिड ले आओ, एच टू एस ओ फोर की जगह एच सी एल ले आओ, या कोई भी मेटल ले आओ, जिंक की जगह कोई और मेटल ले आओ, तो होगा क्या रिएक्शन, सेम सॉल्ट बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। चलो नीचे आओ, एक्टिविटी 2.4 पे सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन अभी तक का है ये वाला, सबसे इंपॉर्टेंट, कि जब एक बेस रिएक्ट कर रहा है तब क्या हो रहा है। ऊपर तो हमने देखा कि एसिड और मेटल का, लेकिन ये एन ए ओ एच तो एक बेस है, बेस और मेटल में क्या होता है, सेम वही सॉल्ट बन जाएगा और हाइड्रोजन गैस, ये हाइड्रोजन गैस निकल गई। सॉल्ट का नाम यहाँ पे याद रखना सोडियम जिंकेट, जिसका फॉर्मूला होता है ये, क्या है फॉर्मूला, Na2ZnO2। ये रिएक्शन कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। चलो अब तो हमने देख लिया कि जब मेटल के साथ रिएक्ट होता है एसिड और बेस का तो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस निकलते हैं। बट जब metal carbonates, metal hydrogen carbonates react करते हैं एसिड के साथ तो क्या होता है? यही है ये एक्टिविटी, ठीक है। नीचे देखो ये लिखा है reaction, test tube A, test tube B. पहले में क्या है? मेटल कार्बोनेट Na2CO3, ये क्या है? मेटल कार्बोनेट, और नीचे क्या है? मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट। याद रखना दोनों के साथ सेम एसिड रिएक्ट हो रहा है, ये देख लो HCl, और सेम रिजल्ट आता है। क्या क्या बनता है? Salt plus water plus CO2। देखो ये salt plus water plus CO2, salt plus water plus CO2, यानी सेम प्रोडक्ट्स बनते हैं जब चाहे रिएक्शन हो अपने मेटल कार्बोनेट से। ये रहा मेटल कार्बोनेट्स Na2CO3 और ये रहा metal hydrogen carbonate, hydrogen added है, प्रोडक्ट सेम है बिल्कुल, सॉल्ट और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड गैस। इसका सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन कौन सा रहेगा जल्दी बताओ? ये नीचे यार लाइम वाटर वाला। अच्छा चैप्टर 1 में तुम्हें याद करवाया था ना कि लाइम वाटर, क्विक लाइम और स्लेड लाइम क्या क्या होता है, जल्दी बताओ। इसको हम लाइम वाटर जो लिखा हुआ है इसका दूसरा नाम क्या होगा, क्विक लाइम या स्लेड लाइम? जल्दी बताओ। C A O H twice plus C O two बनेगा क्या? C A C O three salt plus H two O, ठीक है। ये है एक वाइट कलर का प्रेसिपिटेट। नीचे आओ, अब इसी में अगर हम इसी सी ए सी ओ थ्री में, अभी उन्होंने किया था सिर्फ सी ओ टू से रिएक्ट, इसी में अगर एक्सेस वाटर ऐड कर दें तो ये सॉल्यूबल बन जाता है C A H C O three twice, ठीक है, calcium hydrocarbonate, calcium hydrogen carbonate. तो इसका अगर हम फॉर्मूला देखें तो क्या निकल के आ रहा है बताओ जल्दी। जैसे एक फॉर्मूला हमने ऊपर देखा था, नीचे फॉर्मूला निकल रहा है कि मेटल कार्बोनेट हो चाहे हाइड्रोजन कार्बोनेट, एसिड मिलाएंगे तो बनेगा salt plus C O two plus H two O, जो हमने ऊपर देख लिया। चलो अब नीचे एक और एक्टिविटी देखो जल्दी से कि how do acid and base react with each other. यार ये तो सबसे सिंपल है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। क्या क्या पढ़ते आ रहे हैं जल्दी बताओ कि base plus acid equal salt plus water, neutralisation reaction, ठीक है। इस एक्टिविटी में क्या हुआ ये देखो, हमने लिया है NaOH solution जो कि एक बेस है, ठीक है, एक बेस को लिया है, उसमें डाला है क्या, फिनोल्फथेलिन सॉल्यूशन। तो क्या होगा, जब बेस में फिनोल्फथेलिन सॉल्यूशन जाता है तो ऑब्वियसली कलर क्या हो जाता है, पिंक कलर हो गया, ठीक है, समझ गए। फिर add dilute HCl solution, अब इसी में HCl solution डालो, यानी ये जो हमने लिया था टेस्ट ट्यूब, ये जो टेस्ट ट्यूब है मान लो सर्कल, तो इस टेस्ट ट्यूब में था पहले बेस, बेस में डाला गया फिनोल्फथेलिन, तो क्या आएगा, पिंक कलर। लेकिन इसी पिंक कलर में जब हम वापस से एसिड डाल देंगे तो बेस प्लस एसिड रिएक्ट करके क्या हो जाएंगे, न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, सॉल्ट प्लस वाटर। तो वो पिंक कलर क्या हो जाएगा, वापस से नेचुरल स्टेट में कलरलेस, जैसा ऊपर हो रहा था टर्मरिक के साथ, क्या हो गया, कलरलेस। अब why do you think this has happened, क्योंकि नीचे देखो अभी why did the colour of phenolphthalein change after addition of an acid, क्यों हुआ, क्योंकि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गया। अब इसके बाद क्या करना है, जब ये वापस कलरलेस हो गया है तो फिर से इसमें बेस डालो, add a few drops of base. अब इसमें जब ये हो गया वापस से अपना कलरलेस, तो इस कलरलेस में फिर से डालो बेस, ठीक है। तो अब क्या होगा? अरे वापस आ जाएगा कलर पिंक कलर। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पहले तो नॉर्मल स्टेट आ गई थी, एसिड प्लस बेस जब मिले थे तो एसिड इक्वल बेस हो गया था, बट फिर जब एक्स्ट्रा बेस डाल दिया तो क्या हो गया? Base is greater than acid, तो बेस अपना इफेक्ट दिखाने लग गया, ठीक है। ये है इसकी reaction, N A O H plus H C L क्या हो गया? N A C L plus H two O, neutralisation reaction. चलो नीचे आओ। अब न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन पे ही कुछ बेस्ड हैं ये सारी चीजें कि reaction of metallic oxide with acid, कि जब मेटालिक ऑक्साइड एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या होगा? सेम रिएक्शन होगी, क्योंकि मेटालिक ऑक्साइड बेस होता है। क्या बना? Salt plus water. सिमिलरली जब नॉन मेटालिक ऑक्साइड बेस के साथ करेगा तो क्या होगा? सेम रिएक्शन, क्योंकि नॉन मेटालिक ऑक्साइड एसिड होता है, तो इवेंचुअली क्या हो रहा है? Acid plus base equal salt plus water. ये है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो तुम्हारी स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। Now 2.2, what do all acids and all bases have in common? क्या कॉमन होता है यार? अब यहां से बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक शुरू होंगी इस चैप्टर की। देखो, ये एक्टिविटी समझने से पहले कुछ सिंपल बातें समझो, कुछ ट्रिक समझो। सबसे पहले अगर तुम्हें ये पढ़ाया गया है, ये समझाया गया है कि acids and base conduct electricity, तो बोलो नहीं, no, acid base electricity conduct नहीं करते हैं, बल्कि उनके आयंस, आयंस ऑफ ए बी यानी ions of acid and base conduct electricity, उनके आयंस इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। और आयंस कब बनते हैं एसिड बेस के? जब आयोनाइजेशन होता है। आयोनाइजेशन का मतलब आयंस में टूटना, और जितना ज़्यादा आयंस में टूटेगा कोई भी एसिड या बेस, कोई भी कंपाउंड, उतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है। नहीं समझ में आया? फिर समझो। देखो, एसिड और बेस इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते, ओके, बट एसिड और बेस के आयंस इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। तो जब आयंस इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं तो उनको आयंस बनना होगा ना कहाँ से? एसिड और बेस में से। ये कैसे बनते हैं? एक प्रोसेस के थ्रू जिसको बोलते हैं आयोनाइजेशन। और जितना अच्छे से आयोनाइजेशन होगा उतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है उस एसिड या बेस की। बोलते हैं ना कोई एसिड ज़्यादा स्ट्रांग है, कैसे होता है? जितना आयोनाइजेशन उतना स्ट्रांग, तो जितना आयोनाइजेशन उतना स्ट्रांग, और जितना स्ट्रांग उतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो पाएगी। इतना समझ गए? और याद रखना कि यह आयोनाइजेशन सिर्फ एक्वस सॉल्यूशन में होता है, सिर्फ वाटर बेस्ड सॉल्यूशन में, ठीक है। आ जाओ, अब देखो यहां पर क्या किया गया है, एक ऐसा सेटअप बनाया गया है और चेक किया जा रहा है कि ये बल्ब ग्लो करेगा या नहीं, यानी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी या नहीं। और यहाँ पर चार अलग-अलग चीजें ली जाएंगी सॉल्यूशन में। सबसे पहले क्या लिया गया? ग्लूकोज, फिर अल्कोहल, फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड, फिर सल्फ्यूरिक एसिड। तो क्या होता है कि जब दोनों एसिड लिया जा रहा है, चाहे वो एच सी एल हो या सल्फ्यूरिक एसिड, तो बल्ब ग्लो करता है। बट जब अल्कोहल और ग्लूकोज लिया जाता है तो बल्ब ग्लो नहीं करता है। क्यों? क्योंकि इन केस में आयनाइजेशन पॉसिबल नहीं होता है, आयनाइजेशन नहीं हो पाता है, ठीक है, समझ गए।
तो does the bulb glow in all cases? No भाई, ऊपर समझा दिया कि सब में ग्लो नहीं करता है। ये एक्टिविटी समझ गए, एनसीईआरटी में इस तरह से नोट कर सकते हो, जल्दी जल्दी जल्दी। ये वही नीचे लिखा हुआ है कि कब ग्लो करता है कब ग्लो नहीं, कि the electric current is carried through the acidic solution by ions. Ions की मदद से ही ये पॉसिबल हो पाता है। Now what happens to an acid और base in a water solution? क्या होता है? अरे यार, एसिड और बेस को वाटर सॉल्यूशन में क्या होता है? कोई भी एक्टिविटी समझने से पहले जो भी लिखा हो वो यहाँ पे करते जाओ। क्या लिखा है? Take 1 gram NaCl and then add concentrated sulphuric acid. तो वहां पे मैंने लिख लिया, ये देखो, ये रहा NaCl, ये रहा सल्फ्यूरिक एसिड, ऐड कर दिया। फिर अपने आप रिएक्शन हमें याद है, क्योंकि हमें याद है रिएक्टिविटी सीरीज, सोडियम ऊपर है सबसे, तो ऑब्वियसली वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करेगा, और डिस्प्लेस करेगा तो क्या बनाएगा? ये Na यहाँ पे आ गया, Na2SO4 बन गया और HCl आपस में कंबाइन हो गया, ठीक है। तो HCl gas बन रही है यहाँ पे, मेन बात यह है। वही यहाँ नीचे पूछा गया है, is there a gas coming out of the delivery board? Yes, it is a gas. Which gas it is? HCl gas. फिर test the gas evolve with litmus paper. अब लिटमस पेपर से कोई भी एसिडिक गैस को चेक करोगे तो क्या होगा? बी ए आर, शुरू में बता दिया था कि ब्लू एसिड रेड, यानी ब्लू लिटमस चेंज हो जाएगा रेड में। अब ये बताओ ये वाले का आंसर मुझे कमेंट में, जल्दी जल्दी बताओ कमेंट में, बहुत लॉजिक सा क्वेश्चन है। चलो नीचे देखो क्या लिखा है, on the basis of the above activity what do you infer about the acidic character of dry HCl gas HCl solution. देखो यहाँ पर देखो एक बार पहले ध्यान से देखो क्या होता है कि ड्राई HCl gas में एक बार टेस्ट किया जाता है कि लिटमस का कलर चेंज हो रहा है या नहीं, और एक बार चेक किया जाता है किसमें, HCl solution में। तो मैंने ऊपर ही बताया था कि जैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं आयंस, ठीक है, और आयंस कब कंडक्ट कर पाएंगे? जब आयनाइजेशन होगा। आयनाइजेशन कहाँ होता है? सिर्फ और सिर्फ एक्वस सॉल्यूशन में, वाटर बेस्ड सॉल्यूशन में। और यहाँ क्या लिखा है? ड्राई HCl gas, तो यहाँ आयनाइजेशन नहीं हो पाएगा, ionization only in aqueous solution. तो इसमें काम अपना हो जाएगा, इसमें कलर चेंज हो जाएगा HCl solution में, और इसमें ड्राई HCl gas में नहीं होगा। चलो आगे आओ, ये एक्सपेरिमेंट के नीचे रिएक्शन लिखे हुए हैं बहुत सिंपल से, ठीक है, ये देख लो। चलो नीचे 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 जल्दी आओ। अब हम बात करते हैं एक और चीज़ की जो मैंने यहाँ पे इस तरह से समझा रखी है। ये पूरा बॉक्स, ये पूरा बॉक्स दिख रहा है, ये पूरा एरिया, ये, ये पूरा एरिया, यानी कि ये पूरा इंक्लूडेड है, ये पूरा, ये पूरा है बेसिस, यानी कि इस बॉक्स में सारे बेसिस आते हैं। उसी में एक छोटी सी कैटेगरी है बेसिस के अंदर एल्कलीज की। ये कौन से होते हैं? मैंने ब्लू में से क्यों दिखाया? क्योंकि ये वो बेसिस होते हैं जो डिसॉल्व इन वाटर, जो पानी में पानी पानी हो जाए, डिसॉल्व हो जाए वाटर में, वो होते हैं एल्कलीज, ठीक है। तो all the alkalis are bases but all the bases are not alkalis. समझ गए हो तो कमेंट में यस जल्दी से लिख दो। देखो, bases which are soluble in water are called alkalis. याद रखना कि all the bases do not dissolve in water, जो डिसॉल्व होते हैं उनको बोलते हैं एल्कलीज, और ये थोड़े से खतरनाक होते हैं, तो ऐसे टच वच मत करना जाके।
नाउ अगला देखो, acid plus base equal salt plus water, ये तो हमें मालूम ही है, इस तरह का रिएक्शन होता है नीचे आयंस के बीच। यहाँ पर एक्टिविटी 2.10 में कुछ तुम्हें दी गई है चेतावनी कि रुक जाओ भाई, लैब में जाके तो मतलब कि हरकतें मत करो। क्यों, क्या समझाया गया यहाँ पे? बस इतना याद रखो कि जब भी डाइल्यूशन करो, क्या होता है आगे समझेंगे, जब भी डाइल्यूशन करो तो वाटर टू एसिड मत करो, यानी पहले एक ट्यूब में ये नहीं कि एसिड ले लिया और उसमें वाटर डाल रहे हैं एच टू ओ, ये मत करो, इससे क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा एक्सीडेंट होगा, एक्सप्लोजन हो जाएगा। इसको याद करने के लिए म्नेमोनिक है W T A, what the accident, यानी वाटर टू एसिड करोगे तो क्या होगा, what the accident, accident हो जाएगा। इसका उल्टा कर सकते हो, ये इजी है। क्या करना है, पहले वाटर ले लो एक, एक अपने टब में या टेस्ट ट्यूब में वाटर ले लो, फिर धीरे धीरे उसमें एसिड डालो, एसिड टू वाटर। ओके, चलो समझ गए। अब हम देखते हैं कि डाइल्यूशन का मतलब क्या है। जो ऊपर कर रहे हैं हम, वाटर डाल रहे हैं एसिड में धीरे धीरे से कि एक्सीडेंट ना हो, उसको बोलते हैं डाइल्यूशन। क्या होता है डाइल्यूशन के दौरान? देखो जो आयंस होते हैं, आयन सही होता है एसिडिटी, जो आयंस होते हैं वो क्या हो जाते हैं, कम, बट पीएच होता है बढ़ जाता है। पीएच क्या होता है, पोटेंट हाइड्रोजन फुल फॉर्म, इसको हम देखते हैं नीचे, बट उसके पहले जो ये क्वेश्चन टिक किए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, और भी कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तुम्हें स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे मालूम पड़ता है कि कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिड है, कौन सा बेस सॉल्यूशन स्ट्रॉन्ग है, कौन सा वीक है। आओ देखें, जल्दी आओ। ये देखो, ये स्केल समझो जल्दी। इसको समझने से पहले इधर आ जाओ जल्दी से कि भाई एसिडिटी का मतलब क्या है। मैंने बताया था कि एसिडिटी का डायरेक्ट मतलब है आयंस, तो कौन सा एसिड, अगर एसिडिटी ज़्यादा है, ये क्या एरो दिखा रहा है, ज़्यादा, अगर एसिडिटी ज़्यादा है यानी कौन सा आयन ज़्यादा है, एच प्लस आयन ज़्यादा है, और अगर एच प्लस आयन ज़्यादा है तो मतलब पी एच वैल्यू कम है, और एच प्लस आयन ज़्यादा है तो उसका ऑपोजिट आयन कौन सा है, O H minus ion, O H minus ions कम है, और अगर ओ एच माइनस आयंस कम है तो यानी बेसिसिटी कम है। समझ गया ना, क्योंकि ओ एच माइनस आयन नहीं होता है ना बेसिसिटी। अब बेस में बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, क्या उल्टा हो जाएगा कि एच प्लस आयन कम हो जाएगा और पी एच बढ़ जाएगा जब बेस बढ़ेगा, बेसिसिटी बढ़ेगी, एल्कलिनिटी बढ़ेगी। यहाँ देखो ध्यान से, इस स्केल से सब समझ में आ जाएगा। न्यूट्रल होता है सेवन नंबर, कि जब भी पीएच सेवन आएगा तो वो न्यूट्रल होगा, बट जब पीएच गिरेगा सेवन से इधर आता जाएगा जीरो तक, ठीक है, जीरो तक, तो वो एसिडिक होगा। और जब पीएच गिरता है, मैंने इधर ही समझा दिया कि जब पीएच गिरता है तो क्या बढ़ता है, एच प्लस आयंस। देखो पीएच गिर रहा है यानी increase in H plus ions, और इधर बेसिक हो रहा है, ये पीएच बढ़ रहा है, कहां तक आ रहा है, फोर्टीन तक। तो जब पीएच बढ़ता है तो एच प्लस आयन कम होता है, डिक्रीज, ठीक है, decrease in H plus ion concentration. और कौन सा आयन बढ़ता है, ओ एच माइनस आयन बढ़ता है, ठीक है।
चलो नीचे आ जाओ, समझ गए। ये नॉट सो इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट नहीं है ये टेबल, बट कौन सी टेबल इंपॉर्टेंट है अभी आगे हम देखेंगे। यहाँ पर याद कर लो कि गैस्ट्रिक जूस का इतना पीएच, लेमन जूस का इतना, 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 ये इंपॉर्टेंट है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया और प्योर ब्लड का 7.4, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। नीचे आओ, importance of pH in everyday life, कि रोजाना जिंदगी में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। इसमें जो मैंने हाईलाइट किया है सिर्फ वो पॉइंट याद रखना ध्यान से कि पीएच रेंज 7.0 से 7.8 तक होती है हमारी बॉडी की। लेस देन 5.6 जब पानी का हो जाए तो वो होता है एसिड रेन, ठीक है। फिर यहाँ पर नो आंसर क्यों है ये मुझे तुम कमेंट करके बताओ। नीचे आओ, अपनी सॉइल का पीएच चेक करो, ये बिल्कुल स्पेसिफिक रेंज में होना चाहिए सॉइल का पीएच, वरना प्लांट्स नहीं ग्रो कर पाएंगे, ठीक है। नीचे आओ, डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या सीन चल रहा है। इनडाइजेशन, देखो डाइजेस्टिव सिस्टम अगर ये तुम्हारा स्टमक है तो इसमें तुम्हें इतना तो पता होगा ना कि एच सी एल गैस आती है, ठीक है, एच सी एल गैस बनी रहती है डाइजेशन के लिए। बट जब तुम्हें इनडाइजेशन होता है यानी खाना नहीं पच पाता है सही से, तो उसको पचाने के लिए स्टमक ढेर सारा, ढेर सारा एसिड प्रोड्यूस करता है, एच सी एल गैस, जिसकी वजह से क्या होता है, बहुत दर्द होता है पेट में और इरिटेशन होती है। इस दर्द से राहत पाने के लिए हम अपनी गर्लफ्रेंड को, अ, सॉरी, हम राहत पाने के लिए यूज करते हैं बेसेस, ओके, हम बेसेस यूज करते हैं, कहीं कॉल वॉल नहीं करते हैं, याद रखना। और वो बेस को क्या बोलते हैं, एंटा एसिड। एग्जाम्पल क्या है एंटा एसिड का, Magnesium hydroxide, milk of magnesia. Anti acid यानी कि एंटा एसिड, एसिड का एंटी यानी उल्टा जो बेस होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। नीचे आओ, पीएच चेंज से यार दांतों में क्या होता है ये देखो, जब भी पीएच 5.5 से नीचे हो जाए तो दांतों में डीके स्टार्ट होता है, टूथ डीके स्टार्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि टूथ बना होता है इनेमल किससे, कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट। ये सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है बॉडी का। तो जो लोग अभी तक कुछ और चीज़ को हार्डेस्ट समझते थे, नहीं, कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है। और जब इस हार्डेस्ट सब्सटेंस का पीएच इससे कम होने लग जाए तो वो भी करोड़ होने लग जाता है, खराब होने लग जाता है। तो इसलिए यूज टूथपेस्ट नॉट विमल। नीचे आ जाओ, अब एनिमल्स कैसे सेल्फ डिफेंस करते हैं एसिड की मदद से। बी स्टिंग, अरे मधुमक्खी यार जिसका तुम हनी यूज कर रहे हो, वो मधुमक्खी एक एसिड रिलीज करती है जहां पर भी वो तुम्हें काटती है, ठीक है, जहां पर भी उसने काटा एक एसिड रिलीज किया, कौन सा एसिड, मिथेनॉइक एसिड। और नेटल लीव्स होती हैं, एक प्लांट की लीव्स होती हैं, वो भी सेम एसिड निकालती हैं। इससे राहत कैसे पाएं? इससे राहत पाने के लिए नेटल एसिड देखो यहाँ बना हुआ है, कौन सा एसिड, मिथेनॉइक एसिड। और इससे राहत पाने के लिए यूज करो डॉक प्लांट, क्योंकि डॉक प्लांट बेसिक होता है, जैसा कि सेम क्या होता है, बेकिंग सोडा भी बेसिक होता है। जब भी हमें मधुमक्खी काटती है तो बेकिंग सोडा अप्लाई करते हैं ताकि क्या हो, जल्दी बताओ। अरे यार वो एसिड रिलीज करके गई है ना, तो बेस वहां पे अप्लाई कर देते हैं ताकि न्यूट्रलाइजेशन हो जाए और इफेक्ट बैलेंस आउट हो जाए। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल अच्छी तरीके से याद कर लो। यहां पर मैंने इंपॉर्टेंट इसीलिए लिख दिया है। क्वेश्चंस 2 और 3 सबसे इंपॉर्टेंट हैं, और जो तुम्हारी स्क्रीन पर दिख रहे हैं वो सारे क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट हैं।
Now more about salts. Salts के बारे में जानने की बारी आ चुकी है, ध्यान से समझेंगे हम सॉल्ट्स को। फैमिली ऑफ सॉल्ट्स क्या है यार? अरे यार कोई बी के एल ही होगा जिसने हमारे नोट्स नहीं इंस्टॉल किए। वेबसाइट padhle akshay डॉट कॉम पे जाओ या ऐप पे जाओ और नोट्स डाउनलोड करो, क्योंकि उसमें देखो कितनी अच्छी टेबल बना करके समझाया गया है कि कौन सी फैमिली से कैसे बिलोंग कर रहे हैं, किससे, किस कंपाउंड से निकल करके किस सॉल्ट से क्या एसिड क्या बेस बना हुआ है, सब कुछ समझाया हुआ है, ध्यान से देख लो। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पर याद रखना कि इस लाइंस को मिस कर देते हैं कई लोग, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि sea water contain many salt, कई सारे सॉल्ट डिजॉल्व होते हैं, हमें पता है। Sodium chloride is separated from this salt. Sodium chloride ऐसे नहीं पड़ा होता है, उसको सेपरेट किया जाता है इन सॉल्ट से, ठीक है। कैसे सॉल्ट से? ये डिपॉजिट होते हैं सॉलिड सॉल्ट के और बहुत बड़े बड़े पार्ट्स में होते हैं, इंप्योरिटीज के साथ होते हैं और ब्राउन कलर के होते हैं, जिसको बोलते हैं रॉक सॉल्ट। तो रॉक सॉल्ट कोई पूछे तो क्या होगा, ये डेफिनेशन लिख देनी है। Large crystals are often brown due to impurities called rock salt, ठीक है। नीचे आ जाओ, common salt are raw material for chemicals, ठीक है। ये क्या है यार? कॉमन सॉल्ट जो हम यूज करते हैं NaCl, इससे कई सारी चीजें हो रही है, रॉ मटेरियल की तरह वर्क कर रहा है केमिकल्स के लिए। कैसे? ये रिएक्शन देखो यहाँ पर, क्या ये रिएक्शन, इसको बोलते हैं क्लोर अल्कली प्रोसेस, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लोर अल्कली, क्लोर का मतलब है यहाँ पे क्लोरीन, अल्कली का मतलब है बेस प्रोसेस। यहाँ पे कौन सा बेस यूज किया गया है? NaOH। देखो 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 यहाँ पे ये जो, ये पूरी की पूरी एक टेस्ट ट्यूब है, ठीक है, इतनी बड़ी सी, और ये जो ब्लू कलर दिखा रहा है ये है NaOH solution, ठीक है, NaOH solution. अब यहाँ पर एक लगा है एनोड, एनोड होता है पॉजिटिव, और एक लगा है कैथोड जो होता है निगेटिव। तो जब ये पॉजिटिव है और इतना ही पूछा जाता है कि किस तरफ कौन सी गैस निकलती है, तो याद रखो जब ये पॉजिटिव है तो उधर निगेटिव वाले आयंस आएंगे। निगेटिव क्या है यहाँ पे? Cl minus ions, और इधर ये निगेटिव है तो इधर पॉजिटिव वाली चीज आएंगी। तो पॉजिटिव क्या है? H plus ions, जो यहाँ दिख रहा है। Na plus और H plus इधर जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि इधर अपना है निगेटिव टर्मिनल, तो निगेटिव प्लस पॉजिटिव, ये पॉजिटिव वाले हैं तो निगेटिव की तरफ जा रहे हैं, और ये निगेटिव वाले हैं तो ये पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं। नीचे आने से पहले ये देख लो इसकी रिएक्शन, क्लोर अल्कली प्रोसेस की रिएक्शन। और ब्राइन क्या होता है, तो ये डेफिनेशन कि when electricity is passed through an aqueous solution of sodium chloride, aqueous solution of sodium chloride यानी नमक का एक्वस सॉल्यूशन को कहलाता है brine. It decomposition to form sodium hydroxide. और क्या क्या बनता है? ये NaCl है, वाटर है, ये हो गया ब्राइन सॉल्यूशन। इसको हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पास कर दे तो बनता है NaOH Cl2 plus H2। Cl2 निकल रहा है इधर एनोड पे और इधर हाइड्रोजन गैस निकल रही है कैथोड पे। चलो आ जाओ नीचे, कई सारे सॉल्ट्स को देखना है और ये सॉल्ट्स बहुत अच्छी तरीके से नोट्स में समझा रखे हैं। तो ये अपना पहला रहा ब्लीचिंग पाउडर, इसका याद कर लो CaOCl2 होता है अपना केमिकल फॉर्मूला, जिसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, जो बनता कैसे है वो है इसकी reaction C O S twice. इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्लेक्ड लाइम, यानी स्लेक्ड लाइम में डाला क्या क्लोरीन, तो बन गया C O C L twice, यही अपना ब्लीचिंग पाउडर और वाटर, ठीक है। अब इसके इंपॉर्टेंट यूज क्या है ये सारे, for bleaching cotton and linen textile industry, it is an oxidising agent, to make drinking water germ free, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। पूछा जाएगा कि क्या यूज करते हैं ड्रिंकिंग वाटर को जर्म फ्री बनाने के लिए, तो क्या आंसर आएगा? Bleaching powder. चलो आओ नीचे आओ। बेकिंग सोडा क्या है? अरे सबको पता है क्या है यार, बेकिंग सोडा बहुत कॉमनली यूज होता है, कहाँ पे? किचन में। जल्दी से अपनी मम्मा से पूछ के आओ। और sometimes it is added for faster cooking, क्यों? ये मम्मी से पूछ के आओ जल्दी कि फास्टर कुकिंग के लिए क्यों ऐड किया जाता है। The chemical name is sodium hydrogen carbonate और इसका फॉर्मूला क्या है? N A H C O three, ठीक है, N A H C O three. और इसको बनाने का ये है अपना रिएक्शन कि नमक लिया, पानी लिया, वही ब्राइन, ब्राइन सॉल्यूशन इसी को तो बोलते हैं ना, N A C L plus A H H two O, और इसमें डाल दिया कार्बन डाइऑक्साइड और एन एच थ्री अमोनिया, तो बन गया अमोनियम क्लोराइड। ये अमोनियम क्लोराइड बन गया और ये रहा अपना सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है बेकिंग सोडा। अब आगे आओ कि the following reaction take place when it is heated. जब इसी को हीट करते हैं ना कुकिंग के समय, यही अपना बेकिंग सोडा डालते हैं ना कुकिंग के समय, अभी ऊपर हमने देखा था, तो जब ये हीट होता है तो बन जाता है वापस से सोडियम कार्बोनेट और एच टू और सी ओ थ्री, सी ओ थ्री, ठीक है। तो इसके कई सारे यूजेस होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट यूज क्या है? In making baking powder. Baking soda से क्या बनता है? बेकिंग पाउडर। कैसे बनता है? बस उसमें डालना होता है एक माइल्ड एडिबल एसिड, यानी एक लाइट सा एसिड, ठीक है, सच एज टारटेरिक एसिड। जैसे अगर टारटेरिक एसिड से, फ्रॉम एनी एसिड लिखा है ना, टारटेरिक एसिड से ये एच प्लस आयन लिया गया और कहाँ डाला गया? इसमें, अपने बेकिंग पाउडर पे, सॉरी बेकिंग सोडा पे। तो इधर बन जाएगा सोडियम सॉल्ट, यानी यही अपना बेकिंग पाउडर, और C O two plus H two O निकल जाएगा। समझ गए? चलो आ जाओ। ये दोनों हैं इसके इंपॉर्टेंट यूजेस। सबसे इंपॉर्टेंट यूज है ये कि सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर में इनका यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, washing powder, oh sorry it's not washing powder Nirma यार, it's washing soda man, come on, washing soda. ध्यान से देखो, फॉर्मूला है N A two C O three dot ten H two O, यानी वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। अगर तुम्हें कॉन्सेप्ट पता है, आगे भी देखेंगे। N A two C O three लिया, उसमें बस डाल दिया दस वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है, दस वाटर यानी टेन एच टू ओ, तो बन गया कंबाइन होकर N A two C O three dot ten H two O. नीचे आ जाओ, इसके यूज क्या क्या हैं? एक दो तीन चार, चारों इंपॉर्टेंट यूज है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि परमानेंट हार्डनेस हटाने के लिए क्या यूज होता है? वॉशिंग सोडा, याद रखना। चलो अब, are the crystals of salts really dry? क्या क्रिस्टल्स ऑफ सॉल्ट ड्राई होते हैं सच में? यही हम कॉन्सेप्ट समझेंगे वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का। तीन सॉल्ट इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन से? C U S O four dot five H two O जो ब्लू कलर का होता है, फिर नीचे N A two C O three dot ten H two O और C S O four dot two H two O. तो यहाँ पर ध्यान से देखो, ये जो five H two O, ten H two O और टू एच टू ओ लिखा है, इसका मतलब क्या है? डॉट के आगे क्यों लिखा हुआ है? इसका मतलब होता है कि ये सारे कंपाउंड्स के साथ इतना मोल ऑफ वाटर अटैच्ड है, यहाँ पे 5 मोल, यहाँ पे 10 मोल और यहाँ पे 2, ठीक है, इतने वाटर्स अटैच्ड हैं। नीचे समझो क्या है, क्या समझाया जा रहा है यहाँ पे। यहाँ पे इसी बर्नर में लिया गया कॉपर सल्फेट क्रिस्टल, क्या C U S O four dot five H two. तो क्या होगा जब हाई हीट करेंगे तो ये फाइव एच टू ओ तो निकल जाएगा ना भाई, एग्जैक्टली वही होगा नीचे। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, क्या होगा जल्दी आओ देखो नीचे कि जब इस रिएक्शन को देखो ध्यान से कि what is the colour of copper sulphate after heating. सबसे पहले होता है ब्लू, फिर आफ्टर हीटिंग क्या होता है कलर चेंज, व्हाइट, ठीक है। जल्दी कमेंट करके बताओ क्या होता है कलर चेंज। फिर did you notice water droplets in boiling tube, क्या वाटर ड्रॉपलेट आता है? हाँ, तो वाटर ड्रॉपलेट दिखते हैं क्योंकि यही जो फाइव एच टू ओ था यही इवेपोरेट होता है हीटिंग के समय, ठीक है। अब add 2-3 drop of water, और फिर से अगर इसमें वाटर ऐड करें तो क्या कलर वापस आता है? Is the blue colour of copper sulphate restored? तो हाँ, यस, वाटर डालोगे तो वापस अपने ओरिजिनल कलर में आ जाएगा ब्लू। समझ गए? इसी तरह से होता है N A two C O three dot ten H two O जो वेट होता है, और C S O four dot two H two, ये क्या है? ये इंपॉर्टेंट है और डिस्कस कर लेते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस और जिप्सम है क्या? यहां पर देखो, देखो on heating gypsum at 373 kelvin, इतने टेम्परेचर पे जब हीट करते हैं it loses water molecules and becomes calcium sulphate hemihydrate. यही होता है POP, POP, plaster of Paris. क्या फॉर्मूला है? C A S O four dot half H two O, यानी हाफ मॉलिक्यूल लगा हुआ है, ठीक है। ये है इसकी रिएक्शन प्लास्टर ऑफ पेरिस की। इसी में जब ये ऐड हो जाता है इतना मॉलिक्यूल ऑफ, ये इसको क्या लिखते हैं बताओ, अरे होल नंबर यार, three by two H two O, ठीक है। तो three by two H two O जब इसमें ऐड हो जाएगा तो ये बन जाएगा जिप्सम, और इसी को जब हीट कर देंगे तो ये वापस बन जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। याद रखना इसको शेयरिंग इज केयरिंग की बीमारी है। किसको? इस C A S O four dot half H two O को, प्लास्टर ऑफ पेरिस को। कैसे? देखो C A S O four dot half H two O, यानी यहां पर half C H two O को यूज किया जा रहा है, ठीक है, हाफ एच टू ओ को। और इधर आ जाओ C S O four dot two H two O, यहाँ पे है दो मॉलिक्यूल, यहाँ पे है हाफ मॉलिक्यूल। यही डिफरेंस है जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस में। समझ गए? जल्दी अपनी स्क्रीन पे देखो, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिखेंगे। अब वापस आ जाओ, ये है NCERT के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कॉमन नेम क्या है इसका, जल्दी बताओ। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड का इसका केमिकल नेम है ये, बट कॉमन नेम क्या है कमेंट करो। और ये 2, 3 और 5th है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। खत्म कर लिया हमने ये चैप्टर बहुत ही बढ़िया तरीके से जस्ट 30 मिनट्स के अंदर विद ऑल द ट्रिक्स। और सारे ट्रिक्स के लिए नोट्स इंस्टॉल कर लो, फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स हैं, वर्कशीट्स, डीपीपी, सैंपल पेपर, क्विज, सब कुछ पड़ा हुआ है अपने ऐप padhle akshay पे। और ये वीडियो जरूर शेयर करना। एंड देन क्या समझना, जा padhle.